हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम क्लास नाइन्थ के पहले चैप्टर के क्वेश्चन आंसर के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि है मैटर इन अवर सराउंडिंग। तो शुरू करते हैं। इसमें जो पहला प्रश्न पूछा गया है NCERT बुक के पेज नंबर तीन पे, निम्नलिखित में से कौन से पदार्थ हैं? तो यहाँ पे कुछ पदार्थों के नाम दे रखे हैं। Chair, air, love, smell, hat, almond, thought, cord, lemon, water, smell of perfume. इनमें से हमने फाइंड आउट करना है कि कौन कौन से मैटर हैं। तो आंसर क्या होगा इसका? Chair, answer, air, almond, lemon, water, smell of perfume. Perfume की स्मेल पदार्थ में क्यों कंसिडर होगी? क्योंकि इसमें वोलेटाइल सब्सटेंस होता है, जिसके कारण हमें स्मेल महसूस होती है। तो ये इसका आंसर है। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित ऑब्जर्वेशन के कारण बताइए कौन कौन से हैं। गर्म खाना खाने की गंध कई मीटर दूर से ही आपके पास पहुंच जाती है, लेकिन ठंडे खाने की महक लेने के लिए आपको उसके पास जाना पड़ता है। तो इसका रीज़न क्या है? तो इसका आंसर ये है, तापमान बढ़ने पर गर्म खाना खाने से निकलने वाली गैस की कणों की गति बढ़ जाती है, जिससे उसकी गतिज ऊर्जा भी बढ़ जाती है, जिसके कारण गर्म खाने की सुगंध कई मीटर दूरी पर स्थित व्यक्ति आसानी से पहुंच जाती है। कहने का मतलब है कि काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो हीट करने से पार्टिकल की बढ़ जाती है, जिससे जो गर्म खाने की स्मेल है वो दूर तक पहुंच जाती है। तीसरा क्वेश्चन है इसमें आपका, स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है, इससे पदार्थ का कौन सा गुण प्रदर्शित होता है? तो आंसर क्या होगा इसका? स्विमिंग पूल में गो स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है क्योंकि पानी के कणों के बीच की दूरी अपेक्षाकृत अधिक कणों के बीच की दूरी आकर्षण बल कम होता है। कहने का मतलब है कि जो पानी होता है उसके पार्टिकल के बीच में जो है खाली स्थान ज़्यादा होता है, जिससे क्या होता है हम आसानी से उसको काट सकते हैं। खाली स्थान के साथ साथ उसके पार्टिकल के बीच जो अट्रैक्शन फोर्स है वो भी कम होता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, पदार्थ के कणों की क्या विशेषताएं होती है? तो इसकी मुख्यतः तीन विशेषताएं हैं। कणों के बीच रिक्त स्थान होता है नंबर एक, नंबर दो कणों के बीच आकर्षण बल होता है, और नंबर तीन कण निरंतर गतिशील होते हैं। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन, किसी तत्व के प्रति इकाई आयतन के द्रव्यमान को घनत्व कहते हैं। निम्नलिखित को बढ़ते हुए घनत्व के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। वायु चिमनी से निकलने वाला धुआं, शहद, जल, चौक, रुई तथा लोहा। या डेंसिटी की आपको परिभाषा दे रखी है, उसका फॉर्मूला है density is equal to mass upon volume. तो ये कुछ मैटर दे रखे हैं यहाँ पे, तो इनकी जो है डेंसिटी के किस क्रम में बढ़ाना है आपने, बढ़ते हुए क्रम में। सबसे पहले हमने लिखना है जिसकी घनत्व सबसे कम होगा उस उस पदार्थ का नाम, और लास्ट में जिसका सबसे ज़्यादा होगा। तो आंसर है हवा। सबसे कम डेंसिटी इसमें जो कंपोनेंट दे रखे हैं हवा की है। उसके बाद चिमनी से निकलने वाला धुआं है, उसके बाद कॉटन, उसके बाद water, then honey, then chalk, then iron. कहने का मतलब है लोहे का घनत्व सबसे ज़्यादा है और सबसे कम किसका घनत्व है, वायु का। सेकंड क्वेश्चन है इसमें, पदार्थ के विभिन्न अवस्थाओं के गुणों में होने वाले अंतर को सारणीबद्ध कीजिए। कौन कौन से अंतर है? नंबर एक, सॉलिड लिक्विड गैस में आपने डिफरेंस करना है, और दूसरा क्या है, निम्नलिखित पर टिप्पणी कीजिए। दृढ़ता, कंप्रेसिबिलिटी, तरलता, बर्तन में गैस भरना, आकार, गतिज ऊर्जा एवं घनत्व, इनकी परिभाषा लिखनी है और सॉलिड लिक्विड गैस में डिफरेंस देखना है। तो पहले का आंसर है, इसमें हम क्या देखते हैं, गुणों को देखेंगे। सबसे पहले शेप, आकार सॉलिड का क्या होता है, फिक्स होता है, लिक्विड का फिक्स नहीं होता है और गैस का भी फिक्स नहीं होता है। दूसरा गुण है आयतन, सॉलिड का निश्चित, लिक्विड का भी निश्चित और गैस का निश्चित नहीं होता है। कठोरता जो गुण है, सॉलिड क्या होता है, कठोर, लिक्विड और गैस कठोर नहीं होती है। अगला गुण है तरलता, तो ठोस बह नहीं सकते हैं, द्रव बहती है और गैस भी बहती है। अगला गुण है आकर्षण बल, ठोस में अधिकतम होता है, लिक्विड में ठोस से कम होता है और गैस में बहुत कम होता है। खाली स्थान सॉलिड में बहुत कम होगा, आपको पता है सॉलिड के पार्टिकल के बीच बहुत कम स्पेस होता है, और लिक्विड में ठोस से अधिक होगा और गैस में मैक्सिमम होता है। कंप्रेसिबिलिटी मतलब हम किसी चीज़ को कितना दबा सकते हैं, तो सॉलिड को हम बिल्कुल नहीं दबा सकते, लिक्विड थोड़ा बहुत दबा सकते हैं, जबकि गैस को हम सबसे अधिक दबा सकते हैं। गैस का एग्जाम्पल क्या है, एलपीजी, जिसको हम कंप्रेस करके सिलेंडर में रख लेते हैं। अगला आंसर इसमें रिजिडिटी, दृढ़ता की क्या परिभाषा है, पदार्थ का वह गुण है जो उसे बाह्य बल के विरुद्ध अपने आकार को बनाए रखने की चेष्टा करता है, दृढ़ता कहलाता है। कहने का मतलब है ये जो रिजिडिटी है, आउटर जो एरिया है सॉलिड का, उसको बनाए रखता है, उसको दबाने का विरोध करता है, उसे हम क्या बोलेंगे, रिजिडिटी। अगला है कंप्रेसिबिलिटी, संपीड्यता। इसको आप इस प्रकार समझ सकते हैं, पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, पदार्थों पर लगने वाले बाह्य बल के कारण उसके कण नज़दीक आ सकते हैं, इस गुण को संपीड्यता कहते हैं। गैस तथा द्रव संपीड्य होते हैं, जबकि सॉलिड कंप्रेसिबल नहीं होता है। कंप्रेसिबिलिटी का मतलब यहाँ पे यह समझते हैं, सॉलिड को हम बिल्कुल नहीं दबा सकते हैं, लिक्विड को थोड़ा बहुत दबा सकते हैं और गैस को हम अधिकतम दबा सकते हैं, इसे ही कहते हैं कंप्रेसिबिलिटी। ये क्यों होता है, उसके जो पार्टिकल हैं उसके बीच खाली स्थान के कारण।
सॉलिड में सबसे ज़्यादा खाली स्थान किसमें होता है? लिक्विड गैस में, इसलिए इसको सबसे ज़्यादा दबाया जा सकता है। लिक्विड में थोड़ा कम होता है, इसको थोड़ा दबाते, दबा सकते हैं, और सॉलिड में बिल्कुल भी रिक्त स्थान नहीं होता है, इसलिए इसको हम दबा नहीं सकते हैं। अगला है फ्लूडिटी या तरलता। तरलता हम किसे कहेंगे? पदार्थ के बहने की प्रकृति को तरलता कहते हैं। द्रव तथा गैस बहती है, ये आप आसानी से समझ गए होंगे। अगला है बर्तन में गैस भरना। गैसों में कण होते हैं जो सभी दिशाओं में आसानी से गति या कंपन करते हैं। अगला है शेप, आकार। यह पदार्थ की निश्चित संरचना है जिसमें बाहरी तरफ से बाउंड्री होती है। जब हम कोई पदार्थ देखते हैं तो उसके लिए कहते हैं ये कौन सा शेप है, आप उसी को समझ सकते हैं। काइनेटिक एनर्जी या गतिज ऊर्जा। कणों में गति के कारण जो ऊर्जा होती है उसे गतिज ऊर्जा कहते हैं। गैस के कण, यहाँ पे कारण लिख गया है, यहाँ पे एक्चुअली आएगा कण। गैस के कण रेंडमली वाइब्रेट करते हैं क्योंकि उनमें अधिकतम गतिज ऊर्जा होती है। रेंडमली का मतलब होता है बहुत फ्री होके वो कहीं भी इधर उधर जा सकती है, इसलिए उसको बोलते हैं रेंडमली। अगला है डेंसिटी। इसे हम कैसे समझेंगे? प्रति इकाई आयतन के द्रव्यमान से इसे परिभाषित किया जा सकता है। ठोस की डेंसिटी सर्वाधिक होती है और गैस की सबसे कम होती है। अगला क्वेश्चन है, कारण बताइए। क्या कारण बताना है? गैस पूरी तरह उस बर्तन को भर देती है जिसमें इसे रखते हैं, नंबर एक। नंबर दो, क्या कारण बताना है? गैस बर्तन की दीवारों पर दबाव डालती है। नंबर तीन, लकड़ी की मेज ठोस कहलाती है। और नंबर चार, हवा में हम आसानी से अपना हाथ चला सकते हैं, लेकिन एक ठोस लकड़ी के टुकड़े में हाथ चलाने के लिए हमें कराटे में दक्ष होना पड़ेगा। तो इसका कारण जानने का हम प्रयास करते हैं। नंबर एक, गैसों के कणों की गतिज ऊर्जा अत्यधिक होती है तथा इनके बीच आकर्षण बल लगाने होने के कारण वे सभी दिशाओं में तीव्र गति कर सकती हैं तथा जिस बर्तन में रखी जाती है उसे पूरी तरह भर देती है। ठीक है, नंबर एक रीज़न था, उसका आंसर ये है। सेकंड है कि सेकंड वाला क्या है कि गैस बर्तन की दीवारों पर दबाव डालती है, राइट। तो इसका आंसर क्या होगा? गैस बर्तन की दीवारों पर दबाव डालती है क्योंकि गैस के कणों की गति गति उच्च गतिज ऊर्जा के कारण अनियमित होती है और अनियमित होने के कारण क्या होती है, इस कारण ये कण लगातार कंपन करते हैं तथा आपस में एवं बर्तन की दीवारों से टकराते रहते हैं, जिससे बर्तन की दीवारों पर दबाव पड़ता है। जैसे आपको पता है जो गैस के पार्टिकल होते हैं उनके बीच अट्रैक्शन फोर्स क्या होता है, बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है, और उनमें गतिज ऊर्जा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए जब किसी बर्तन में ये रखे जाते हैं तो ये कहीं भी आसानी से विचरण कर सकते हैं, जा सकते हैं, इसलिए ये क्या करते हैं, बर्तन की दीवारों पर दबाव डालते हैं। अगला आंसर, क्या था कि लकड़ी का मेज ठोस क्यों होता है? तो लकड़ी के मेज के कण आपस में एक दूसरे से मजबूती से पैक रहते हैं। क्यों रहते हैं पैक? क्योंकि उनके बीच रिक्त स्थान नहीं पाया जाता है। इनके बीच रिक्त स्थान नहीं होता है तथा इन्हें दबाया जा सकता है और ना ही बहते हैं। इसे ना तो दबाया जा सकता है, यहाँ पे आना था नहीं, नहीं दबाया जा सकता और ना ही यह बहते हैं। यह सभी गुण ठोस में होते हैं, इसलिए लकड़ी के मेज को ठोस कहा जाता है। क्योंकि ये सारे गुण ठोस में पाए जाते हैं, इसलिए लकड़ी को भी हम ठोस में कंसीडर करते हैं। अगला जो चौथा है उसका आंसर क्या होगा? यहाँ पे पूछा गया था कि हवा में हम हाथ आसानी से फैला सकते हैं, बट ठोस या लकड़ी तोड़ने के लिए हमें कराटे में दक्ष होना पड़ेगा। क्यों? इसका रीज़न है, यह इसलिए होता है क्योंकि हवा के कणों के बीच आकर्षण बल नगण्य हो, नगण्य होता है, इसलिए बहुत कम बाहरी बल से इसे हटाया जा सकता है, जबकि ठोस के कणों के बीच अत्यधिक आकर्षण बल होता है। इस बल के कारण ये पास-पास बंधे होते हैं, जिसे तोड़ने के लिए अत्यधिक मात्रा में बल का प्रयोग करना पड़ता है, जिसलिए हम, जिसके लिए हमको कराटे में दक्ष होना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, सामान्यतः ठोस पदार्थों की अपेक्षा द्रवों का घनत्व कम होता है, लेकिन आपने बर्फ के टुकड़े को जल में तैरते हुए देखा होगा, पता लगाइए ऐसा क्यों होता है। तो इसका कारण क्या है? बर्फ ठोस होती है, लेकिन इसका घनत्व इसकी संरचना के कारण पानी से कम होता है। बर्फ के कण पिंजरे के समान संरचना बना लेते हैं जिसमें अत्यधिक रिक्त स्थान होता है। इस कारण से बर्फ के ऊपर, बर्फ पानी के ऊपर तैरने लगती है। कहने का मतलब क्या है कि जब ये बर्फ किससे बनती है? पानी से बनती है। जब ये पानी से बनती है तो जब सॉलिड में कन्वर्ट होने के दौरान इसके पार्टिकल पिंजरे के समान संरचना बना देती है, जिससे पार्टिकल के बीच में रिक्त स्थान ज़्यादा हो जाता है। जबकि सॉलिड की प्रॉपर्टी क्या है? पार्टिकल पास पास होते हैं, लेकिन बर्फ़ के केस में ऐसा नहीं होता है, जिस कारण ये क्या होता है, फ्लोट करने लगते हैं। अब चर्चा करते हैं अभ्यास प्रश्नों की। इसमें नंबर एक, निम्नलिखित ताप को सेल्सियस पैमाने में बदलें। कौन से ताप है? 300 केल्विन और 573 केल्विन। बदलना किसमें है? डिग्री सेल्सियस में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो पहले का आंसर है 300 माइनस टू सेवेंटी थ्री, तो आंसर आया आपका 27 डिग्री सेल्सियस। तो ये हमने कैसे निकाला? तो इसके लिए हमें जानकारी होनी चाहिए, जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन। ठीक है, जब भी हमको केल्विन से किसमें बदलना है, डिग्री सेल्सियस में बदलना है, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाएंगे। तो यहाँ पे बड़ी संख्या क्या है, 300, और छोटी संख्या क्या होगी, जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर दो सौ तिहत्तर डिग्री होगी। ठीक है, दो सौ तिहत्तर केल्विन। तो हमने तो तीन सौ में से क्या घटा दिया, दो सौ तिहत्तर केल्विन घटा दिया और हमारे पास क्या बचा? 27 डिग्री सेल्सियस, ये यहाँ पे जो आ गया है। नेक्स्ट है पाँच सौ तिहत्तर, तो डिग्री सेल्सियस के लिए हमने फिर क्या माइनस करना है? दो सौ तिहत्तर, तो हमारा आंसर आया तीन सौ। हमेशा ये ध्यान रखना है, जब भी केल्विन को डिग्री सेल्सियस में बदलेंगे तो वहाँ घटाना होगा, और जब भी डिग्री सेल्सियस से केल्विन में बदलेंगे तो वहाँ अंकों को जोड़ना होगा। ठीक है, माना अगर प्रश्न आता है कि 10 डिग्री सेल्सियस को केल्विन ताप में बदलिए, ठीक है, तो हम कैसे बदलेंगे? हमें पता है जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन। जब जीरो बराबर दो सौ तिहत्तर होता है तो 10 डिग्री सेल्सियस बराबर कितना होगा? दो सौ तिहत्तर में हम कितना जोड़ देंगे? 10 जोड़ देंगे, तो ये हो जाएगा दो सौ तिरासी केल्विन। इस प्रकार से हम सेल्सियस से केल्विन में और केल्विन से सेल्सियस में बदल सकते हैं। दूसरा प्रश्न है यहाँ पे, जल की भौतिक अवस्था क्या होगी? कितने पे? 250 डिग्री सेल्सियस और 100 डिग्री सेल्सियस। तो 250 पे होगी बच्चों गैस। क्यों होगी? हमें पता है कि जल का जो है बॉइलिंग पॉइंट है 100 डिग्री सेल्सियस, मतलब उस पर वो बॉयल होना शुरू हो जाता है और गैस में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे 250 है तो स्वाभाविक बात है वो गैस फॉर्म में होगा। दूसरा है 100 डिग्री सेल्सियस, तो 100 डिग्री सेल्सियस का आंसर है liquid as well as gas. ये आंसर इसलिए है क्योंकि 100 डिग्री सेल्सियस में द्रव अवस्था से जल गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, तो यहाँ पे लिक्विड अवस्था में भी हो सकता है और गैस अवस्था में भी हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड, जो कि है किसी भी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान तापमान स्थिर क्यों रहता है? तो इसका आंसर क्या है? यह गुप्त ऊष्मा के कारण होता है। इस ऊष्मा से बढ़े हुए तापमान का उपयोग पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन के लिए होता है, जिस कारण से अवस्था परिवर्तन के दौरान तापमान स्थिर रहता है। ठीक है, जैसे जो है पानी का बॉइलिंग पॉइंट क्या है, सौ, सौ डिग्री सेल्सियस है, उसमें वो अपनी अवस्था में परिवर्तन करने लगता है। तो उसमें क्या होता है कि जो तापमान है वो क्या हो रखता है, कांस्टेंट रहता है। तो उस कांस्टेंट तापमान के दौरान क्या होता है, जो बढ़ा हुआ तापमान है उसका उपयोग अवस्था के परिवर्तन के लिए होता है, राइट। अगला क्वेश्चन फोर है, वायुमंडल में गैसों के को द्रव में परिवर्तन करने के लिए कोई विधि समझाइए। तो क्या होता है, इसकी क्या विधि है? दाब को बढ़ाकर तथा तापमान को घटाकर यह किया जा सकता है, जिससे गैस के कणों के बीच रिक्त स्थान कम हो जाता है तथा वो द्रव में बदल जाती है। जैसे आपको पता है, ये कोई दो हमारे पास बर्तन है, इसमें गैस अवस्था ये है, पाँच पार्टिकल है, इनके बीच इतने सारा रिक्त स्थान है, ठीक है। और दूसरी कंडीशन ये है, ये पाँच पार्टिकल है, इसके बीच बहुत कम रिक्त स्थान है। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमने ज़्यादा प्रेशर डाला, ठीक है, और यहाँ पे था कम प्रेशर। तो ज़्यादा प्रेशर डालने से क्या हो सकता है, जो गैस है जब उसके पार्टिकल नज़दीक आते हैं तो वो लिक्विड स्टेट में बदल जाता है, मतलब इसमें क्या होती है, कंप्रेसिबिलिटी होती है। अब अगला क्वेश्चन है इसमें, गर्म शुष्क दिन में कूलर अधिक ठंडा क्यों करता है? तो उसका आंसर क्या है, कूलर की बाहरी दीवारों पर लगातार पानी छिड़कता है, यह पानी गर्म सूखे मौसम के कारण वाष्पित हो जाता है। वाष्पीकरण के कारण कूलर के अंदर की वायु ठंडी हो जाती है और यह ठंडी वायु पंखे के द्वारा कमरे में भेज दी जाती है। ये कौन से प्रिंसिपल पे काम कर रहा है, यहाँ पे हो रहा है इवेपोरेशन, मतलब वाष्पीकरण। और वाष्पीकरण से क्या होता है, वाष्पीकरण के फलस्वरूप होती है ठंडक, ठीक है। तो जो कूलर की आउटर लेयर है, जो कूलर है उसकी आउटर लेयर, उस पर पानी स्प्रेड होता है, ठीक है। तो यह पानी क्या हो सकता है, जब वाष्पित होता है तो क्या होगा, वाष्पित होने के लिए वो कूलर के आसपास से एनर्जी लेगा अंदर से, तो एनर्जी लेगा तो वहाँ के आसपास का टेम्परेचर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और कम होने से क्या होगा, वहाँ हवा ठंडी हो जाएगी और वो ठंडी हवा पंखे के द्वारा कमरे में भेज दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्मियों में घड़े का जल ठंडा क्यों होता है? तो इसका भी प्रिंसिपल लगभग वही है। देखिए, घड़े में प्राकृतिक रूप से छिद्र होते हैं, इन छोटे छिद्रों से पानी का रिसाव होता रहता है, जिससे घड़े की सतह से वाष्पीकरण होता रहता है। वाष्पीकरण की प्रक्रिया में ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जो कि घड़े में रखे पानी द्वारा पूरी की जाती है। इस कारण घड़े में रखा पानी ठंडा होता है। कहने का मतलब है, ये कोई घड़ा है, ठीक है, इसके अंदर क्या है, हमने पानी भरा हुआ है। अब ये घड़ा किसका बना होता है, मिट्टी का, तो इससे लगातार पानी की बूंदें क्या होती है, बाहर निकलती रहती है घड़े से, वो उसकी नेचुरल प्रॉपर्टी है। अब क्या होता है, जो ये बाहर आउटर लेयर में जो उसकी बूंदें आई हैं वो वाष्प में परिवर्तित होती है गर्मियों में। तो वाष्प में जब परिवर्तित होगी तो वाष्प में परिवर्तित होने के लिए पानी की बूंदों को किसकी की आवश्यकता होगी, ऊष्मा की आवश्यकता होगी। तो ऊष्मा कहाँ से लेगा, वो ऊष्मा लेगा अंदर से, घड़े के अंदर से ऊष्मा लेगा। अगर घड़े के अंदर से ऊष्मा लेगा तो स्वाभाविक बात है जो घड़े के अंदर का पानी है वो क्या हो जाएगा, उसकी ऊष्मा जब बाहर चली जाएगी तो स्वाभाविक बात है अंदर का पानी ठंडा हो जाएगा। इसलिए ये एक नेचुरल फ्रिज है क्या, जो मिट्टी के घड़े होते हैं, इसमें पानी ठंडा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, एसीटोन या पेट्रोल या परफ्यूम डालने पर हमारी हथेली ठंडी क्यों होती है? यहाँ पर भी वही प्रिंसिपल काम कर रहा है इवेपोरेशन वाला।
एसीटोन, पेट्रोल या परफ्यूम वाष्पशील पदार्थ है, मतलब वोलेटाइल, जो उड़ जाते हैं एयर के कांटेक्ट में आने से, जो कि वायु के संपर्क में आने पर वाष्पीकृत हो जाते हैं। वाष्पीकरण की प्रक्रिया के लिए आवश्यक या आवश्यक ऊर्जा हथेली से ली जाती है, जिस कारण हमें हथेली ठंडी महसूस होती है। यहाँ पे वही है, ये कोई हाथ है, ठीक है, हमने यहाँ पे एसीटोन डाला, तो एसीटोन का एक वोलेटाइल सबस्टांस है, ठीक है, ये तुरंत क्या होता है, अपनी लिक्विड अवस्था से गैस अवस्था में बदल जाता है। तो किसी भी जो है स्टेट चेंज होने के लिए उसको ऊष्मा की आवश्यकता होती है। तो वो ऊष्मा ये जो पार्टिकल है या फिर ये लिक्विड है, कहाँ से ले रहा है, हथेली से ले रहा है। जब हथेली से ऊष्मा ले रहा है तो हथेली की ऊष्मा कम हो रही है, हथेली की ऊष्मा कम हो रही है तो हथेली में हमें क्या महसूस होती है, ठंडक महसूस होती है। अगला क्वेश्चन है फोर, कप की अपेक्षा प्लेट से हम गर्म दूध या चाय जल्दी क्यों पी लेते हैं? तो यहाँ पे जो इसका आंसर है, प्लेट की सतह का क्षेत्रफल कप की सतह के क्षेत्रफल से अधिक होता है, जिससे वाष्पीकरण जल्दी होता है, इसलिए कप की अपेक्षा प्लेट से हम गर्म दूध या चाय जल्दी पी लेते हैं। ये कोई गिलास है, ये कोई प्लेट है, तो सादा स्वाभाविक बात है इसका एरिया कितना है, ज़्यादा है, ये ज़्यादा एरिया में चाय फैलेगी तो उतनी ज़्यादा क्या होगी, जल्दी ठंडी होगी। इसका एरिया कम है, कम एरिया के कारण क्या होगा, ये देर में ठंडी होगी। तो जो प्लेट में चाय है उसको हम जल्दी पी पाएंगे क्योंकि वो जल्दी ठंडी हुई है, किसके कारण, वाष्पीकरण के कारण। अगला प्रश्न है, गर्मियों में गर्मियों में हमें किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए? तो इसका आंसर है, गर्मियों में हमें हल्के रंग वाले सूती कपड़े पहनने चाहिए क्योंकि यह गर्मी को रिफ्लेक्ट करते हैं, मतलब अपने से दूर फेंकते हैं। सूती कपड़ों में छिद्र होते हैं, इससे पसीना अवशोषित हो जाता है और वाष्पीकरण तेजी से होता है। इस प्रक्रिया में हमारी त्वचा से वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा ली जाती है, इसलिए त्वचा पर ठंडक महसूस होती है। यहाँ पर एक शब्द बार बार उपयोग हो रहा है, वाष्पीकरण। वाष्पीकरण का संबंध किससे है बच्चों? ठंडक से है। जहाँ पे वाष्पीकरण हो रहा है तो वहाँ मतलब ठंडक भी हो रही है। तो आप गर्मियों में इसलिए हल्के कपड़े पहनते हैं। नंबर एक, उसमें क्या होती है, रिफ्लेक्शन की प्रॉपर्टी होती है, वो उसको लाइट को अपने में नहीं खींचता है। दूसरा क्या होता है, वो पसीनों को एब्जॉर्ब कर लेता है। और तीसरा क्या होता है, वाष्पीकरण की क्रिया में क्या है, जो स्वेट है उसको अपना अवस्था परिवर्तन करने के लिए ऊष्मा चाहिए, और वो गुप्त ऊष्मा कहाँ से लेता है, वो हमारे शरीर से लेता है। हमारे शरीर से गुप्त ऊष्मा लेगा तो ऊष्मा कहाँ कम होगी, हमारे शरीर में कम होगी। हमारे शरीर में कम होगी तो हमें जिससे क्या होगी, ठंडक महसूस होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरसाइज क्वेश्चन, निम्नलिखित तापमान को सेल्सियस इकाई में परिवर्तित कीजिए। तो यहाँ पे 293 है, ये प्रश्न, इस प्रकार का प्रश्न पहले भी आया था। तो हमने क्या करना है, 293 इसमें से जब डिग्री सेल्सियस में बदलना है तो मैंने क्या कहा था पहले, यहाँ क्या होगा, घटाव होगा। किसका घटाव होगा, 293 से हम क्या घटाएंगे, 273, क्योंकि जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर कितना होता है? 273 केल्विन। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा 20 डिग्री सेल्सियस। सिमिलर 470 में से फिर हम घटाएंगे दो सौ तिहत्तर और आंसर आ जाएगा 197 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि जब जीरो डिग्री सेल्सियस में दो सौ तिहत्तर केल्विन होता है तो 293 में कितना होगा? तो यहाँ से बड़ी संख्या से हमने ये छोटी संख्या क्या कर ली, घटा ली। अब यहाँ पे देखिए, अब इसके यहाँ पे उल्टा आ गया, इसमें हमने तापमान को केल्विन में बदलना है, 25 डिग्री सेल्सियस और तीन सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। तो, तो मैंने पहले ही बताया था, जब हम डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदलेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, जोड़ होगा, एडिशन होगा, प्लस होगा, ठीक है। किसके साथ होगा, दो सौ तिहत्तर के साथ। घटाव भी होगा तो इसी के साथ और जुड़ाव भी होगा तो इसी के साथ। जब डिग्री सेल्सियस से केल्विन में बदलना बदलेगा तो दो सौ तिहत्तर जुड़ेगा, जब केल्विन से जीरो डिग्री सेल्सियस में बदल डिग्री सेल्सियस में बदलना है तो दो सौ तिहत्तर घटेगा। तो यहाँ पे आप देखिए पच्चीस प्लस दो सौ तिहत्तर two ninety eight kelvin, right, और दो सौ तिहत्तर प्लस तीन सौ तिहत्तर सिक्स फोर्टी सिक्स केल्विन, ये इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित अवलोकन हेतु कारण लिखिए। क्या करना है, नेफ्थलीन बॉल कुछ समय बाद बिना कोई ठोस छोड़े गायब हो जाती है। इसका आंसर क्या होगा, नेफ्थलीन बॉल कुछ समय बाद बिना कोई ठोस छोड़े गायब हो जाती है क्योंकि नेफ्थलीन बॉल ऊर्ध्वपातित होकर सीधे वाष्प में परिवर्तित हो जाती है। यहाँ पे आपने पढ़ा था सॉलिड जब सीधे किसमें बदलता है, गैस में बदलता है, उस प्रोसेस को बोलते हैं सब्लिमेशन या ऊर्ध्वपातन। तो यहाँ पे क्या होगा, सॉलिड का कोई भी पार्ट नहीं बचेगा, पूरा गायब हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे क्या हो रहा है, नेफ्थलीन जब कन्वर्ट हो रही है गैस में तो वो सब के सब सॉलिड क्या हो जा रहा है, उसका गायब हो जा रहा है ड्यू टू सब्लिमेशन। नेक्स्ट, हम इत्र की गंध को बहुत दूर बैठे हुए भी प्राप्त करते हैं। तो आंसर क्या होगा, इत्र या परफ्यूम की गंध को कई मीटर दूर भी प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि परफ्यूम वाष्पशील पदार्थ है। फिर से ये आंसर आ गया वोलेटाइल सबस्टांस, ठीक है। तथा तेजी से विसरित होता है। विसरित का मतलब होता है फैलना, एक जगह से दूसरी जगह फैलना, इसका मतलब होता है विसरित, जिससे दूर बैठा व्यक्ति भी, व्यक्ति को भी यह महसूस हो जाता है। तो आपको पता है जब जो गैस के पार्टिकल होते हैं वो क्या होते हैं, हाईली मूवेबल होते हैं, उनमें गति होती है और काइनेटिक एनर्जी भी ज़्यादा होती है, जिसके कारण वो आसानी से दूर दूर तक फैल जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित पदार्थों को उनके कणों के बीच बढ़ते हुए आकर्षण के अनुसार व्यवस्थित करें। कौन कौन से हैं? जल, चीनी, ऑक्सीजन। तो इसका आंसर क्या होगा, पहले आएगा ऑक्सीजन, ठीक है, उसका अट्रैक्शन क्या होगा, इनमें सबसे कम होगा। उसके बाद ये क्या, क्योंकि क्या है ये गैस, गैस के पार्टिकल में अट्रैक्शन सबसे कम होता है या नगण्य होता है। उसके बाद वाटर, इससे थोड़ा ज़्यादा होता है ऑक्सीजन से। उसके बाद है शुगर, शुगर क्या है, एक सॉलिड है, इसके पार्टिकल क्या होते हैं, बिल्कुल नज़दीक नज़दीक होते हैं क्योंकि इनमें अट्रैक्शन फोर्स ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्नलिखित तापमान पर जल की भौतिक अवस्था 25 degree Celsius, zero degree Celsius, 100 degree Celsius. तो 25 में क्या होगी? लिक्विड। हमें पता है जीरो से लेके 100 तक पानी द्रव अवस्था में होता है। अब जो अब फिर यहाँ पे आ गया बेटा जीरो डिग्री सेल्सियस, तो जीरो डिग्री सेल्सियस में सॉलिड और लिक्विड दोनों हो सकता है। क्यों? क्योंकि जीरो डिग्री सेल्सियस में आइस किसमें बदलने लगती है? वाटर में बदलने लगती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सॉलिड या लिक्विड। और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस में भी वही कंडीशन है, लिक्विड एंड गैस। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लिक्विड किसमें बदलने लगता है? गैस में बदलने लगता है। क्यों बदलने लगता है? क्योंकि वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुष्टि हेतु कारण थे। जल कमरे के ताप पर द्रव है। आंसर क्या है इसका? जल कमरे के ताप पर द्रव है क्योंकि इसका हिमांक या freezing point zero degree Celsius तथा क्वथनांक या बॉइलिंग पॉइंट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। अब आप कहीं पे भी हो तो आपके कमरे का तापमान माना सत्रह डिग्री सेल्सियस है, या आपके कमरे का तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस है, या दो डिग्री सेल्सियस है, तो इन सभी कंडीशन में जो जल होगा वो किस स्टेट में होगा? लिक्विड स्टेट में। क्यों? क्योंकि हमें पता है जीरो डिग्री सेल्सियस से लेके हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक जो जल है वो द्रव अवस्था में होता है। अगला क्वेश्चन, लोहे की अलमारी कमरे के ताप पर ठोस है। इसका आंसर भी वही है, लोहे की अलमारी कमरे के ताप पर ठोस होती है क्योंकि लोहे का गलनांक या मेल्टिंग पॉइंट कमरे के तापमान से ज़्यादा होता है। ठीक है, मैंने बताया था जैसे वाटर केस में, जैसे सत्रह डिग्री सेल्सियस कमरे का तापमान है, ठीक, तो कमरे के तापमान पे लोहा क्या होता है? नहीं पिघलता। क्यों? क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही ज़्यादा होता है, पानी से बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, इसलिए वो क्या होती है? हमेशा सॉलिड स्टेट में ही होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, दो सौ तिहत्तर केल्विन पर बर्फ़ को ठंडा करने पर तथा जल को इसी तापमान पर ठंडा करने पर शीतलता का प्रभाव अधिक क्यों होता है? तो इसका आंसर क्या है? दो सौ तिहत्तर केल्विन या जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ़ किसी पदार्थ से गुप्त ऊष्मा लेती है जो पहले इसकी अवस्था में परिवर्तन लाता है, फिर इसके ताप में वृद्धि करता है, परंतु इसी ताप पर जल केवल ताप में वृद्धि के लिए ही ऊष्मा प्राप्त करता है, इसलिए बर्फ़ अधिक शीतलता प्रदान करता है क्योंकि जल किसी प्रकार की गुप्त ऊष्मा नहीं लेता। आप नहीं समझे? फिर से समझो। आइस है, ठीक है, आइस हमने हाथ पे पकड़ी और एक हाथ पे हमारा क्या है, पानी गिर रहा है, तो दोनों और दोनों कंडीशन क्या है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे है, तो किसमें ज़्यादा ठंड लगेगी? आइस में ज़्यादा ठंड लगेगी। क्यों? आइस क्या है, स्टेबल पोजीशन पे हमारे हाथ पे, नंबर एक आप ये समझ सकते हैं, ठीक है। और मेल्ट होने के लिए क्या कर रही है, हमारे हाथ से गुप्त ऊष्मा ले रही है। हमारे हाथ से गुप्त ऊष्मा लेगी, सिंपल सी बात है, हमारे हाथ की ऊष्मा कम होगी, हाथ की ऊष्मा कम होगी तो हाथ को क्या लगेगी, ठंडक लगेगी। लेकिन वाटर के केस में क्या हो रहा है, वाटर किसी भी प्रकार की गुप्त ऊष्मा नहीं ले रहा है। क्यों? क्योंकि वो अवस्था परिवर्तन नहीं कर रहा है। अवस्था परिवर्तन नहीं कर रहा है तो गुप्त ऊष्मा नहीं ले रहा है, गुप्त ऊष्मा नहीं ले रहा है तो हमारे हाथ को, हमारे हाथ में ऊष्मा की कमी नहीं हो रही है, हमारे हाथ में ऊष्मा की कमी नहीं हो रही तो हमारे हाथ को ठंडक भी नहीं लग रही है। Question number eight, उबलते हुए जल अथवा भाप में से जलने की तीव्रता किसमें अधिक महसूस होती है? तो इसका आंसर है 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप या वाष्प के कणों में उसी तापमान पर पानी के कणों की अपेक्षा अधिक ऊर्जा होती है, क्योंकि भाप के कणों में वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा अवशोषित कर ली है, इसलिए भाप में जलने की तीव्रता अधिक महसूस होती है। जैसे आइस कन्वर्ट हुई थी लिक्विड में, सिमिलर यहाँ पे 100 डिग्री सेल्सियस में लिक्विड किसमें कन्वर्ट हो रहा है? गैस में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है, गैस में कन्वर्ट हो रहा है। तो उस दौरान क्या हो रहा है, गैस में कन्वर्ट होने के लिए 100 डिग्री सेल्सियस पे वाटर क्या ले रहा है, गुप्त ऊष्मा ले रहा है वाष्प वेपर में कन्वर्ट होने के लिए, जिसे वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहते हैं, ठीक है। तो जब ये हम लेंगे गुप्त ऊष्मा तो वो क्या करेगी, अतिरिक्त ऊष्मा उसमें होगी, जिससे जब हमारी स्किन पे वो टच होगा तो हमें अधिक जलन महसूस होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित चित्र के लिए ए बी सी डी तथा एफ की अवस्था परिवर्तन को नामांकित करें। तो ये चित्र देखते हैं, ये आप एक डायग्राम देख रहे हैं, A B C D E F. यहाँ पे क्या आएगा देखिए, समझते हैं। सॉलिड से लिक्विड क्या होगा, लिक्विड से गैस होगा तो क्या कर, क्या बोलेंगे उसको, गैस से सॉलिड लिक्विड बनेगा तो उसे क्या बोलेंगे, लिक्विड से सॉलिड बनेगा तो उसे क्या बोलेंगे, सॉलिड से अगर सीधे गैस बनेगा तो उसे क्या बोलेंगे, गैस से सीधा अगर सॉलिड बनेगा तो उसे क्या। हम सबसे पहले देखते हैं जो ए क्या हो रहा है, यहाँ पे गलनांक हो रहा है या संघनन, मतलब सॉलिड किसमें बदल रहा है, लिक्विड में, ठीक। बी में क्या होगा, वाष्पीकरण, मतलब लिक्विड किसमें बदलेगा, गैस में। सी में क्या हो रहा है, कंडेंसेशन या संघनन, मतलब गैस किसमें बदल रही है, लिक्विड में। डी में क्या होगा, सॉलिडिफिकेशन, मतलब लिक्विड कन्वर्ट हो रहा है सॉलिड में। ई में क्या हो रहा है, सब्लिमेशन या ऊर्ध्वपातन, मतलब सॉलिड सीधा किसमें बदल रहा है, गैस में। और एफ में क्या हो रहा है, यहाँ भी सब्लिमेशन हो रहा है, मतलब गैस सीधे किसमें बदल रहा है, सॉलिड में। इस प्रकार से आपके उत्तर ये कंप्लीट हो गए हैं।